Types of adsorption, जरा हम चेक कर लेते हैं, types of adsorption किते तरह के होते हैं, देखो जरा ध्यान से, अब ये काम की चीज़ है, dependent upon the nature of force, force of nature between the adsorbent and adsorbent, adsorbent और adsorbent के हिसाब से adsorption दो तरह का होता है, याद रखना adsorption दो तरह का होता है, पहला होता है, यहाँ पर physis option, जो की weak होता है, physis option ज यहाँ पर दो तरह के adsorption होता है, एक तो होता है weak तरह का, एक होता है strong तरह का, तो weak तरह वाले को बोलते हैं basically, physis option, strong तरह वाले को बोलते हैं chemis option, physical adsorption बोला जाता है weak वाले को, और इसको basically हम लोग physis option कहते हैं, और strong वाले को chemical adsorption बोलते हैं, जिसको chemis option भी कहा जाता है, अगर हो कोई पूछे आप से कि physis option में force of attraction क्या होता है तो वो होता है vendor walls force of attraction ठीक है और chemis option में force of attraction क्या होता है वो होता है covalent bond बनते हैं वहाँ पे कई बच्चे यहाँ पर है न मैंने दो धरुंदर दिखाए लड़ते हुए भाई सब की इसकी muscle देखो भाई की लोगों की जो bicep होते है वो उपर की तरफ होते है इस भाई के bicep नीचे लटक रहे है समझ रहे हो तो यह physis option है और यहाँ पर यह भाई का यह chemis option है तो physis option और chemis option दो तरह के ads option होते हैं एक weak होता है दूसरा strong होता है सबको समझ में आया चलिए आप physis option और chemis option के बीच में difference को जड़ा चेक करते हैं अब यहाँ पर यह काम की चीज़ है what is the difference between physis option and chemis option तो इसको आप अच्छे से चेक करना चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले तो physis option ज आपके chemical bond बनते है यार इसमें आपके covalent bond बनते हैं सबको समझ में आ गया तो वो strong होते हैं यहाँ पर relatively weak यह bond होते हैं यहाँ पर relatively strong bond बनते हैं इसके अलावा मज़े की बात क्योंकि यहाँ पर weak bond बनते हैं तो यहाँ पर bond बनने के बाद जो energy बाहर निकलती है वो बहुत ही 20-40, क्योंकि bond ही weak बनाए तो energy भी कम बाहर निकलेगी अगर bond strong बनाए तो आपर energy भी जाधा बाहर निकलेगी तो chemis option में energy जाधा बाहर निकलती है physics option में energy कम बाहर निकलती है, और मैं बाहर निकलने का नाम क्यों ले रहा हूँ, क्योंकि adsorption के अंदर, yes delta h की value क्या होती है negative होती है यह सब को समझ में आया यहाँ पर physics option reversible होता है reversible का मतलब यह हो गया कि अगर आप adsorbate और adsorbent को अलग-अलग करना चाहें तो वह असानी से अलग हो जाएगा लेकिन chemis option के अंदर adsorbate और adsorbent अलग-अलग नहीं होते chemis option के अंदर adsorbate और adsorbent अलग-अलग बिल्कुल भी नहीं होते तो basically वह कैसा होता है वह irreversible होता है तो यहाँ पर क्या समझ में आता है यहाँ पर physics option reversible होता है chemis option irreversible होता है और मज़े की बात देखो physics option बेटा multi layer होता है multi layer का मतलब यहाँ पर physics option ऐसा नहीं है कि सिरफ surface की उपर वाली layer अंदर वाली थोड़ी सी अंदर की तरफ layer तक भी जा सकता है समझ में आता है तो यह multi layer होता है एक उपर की layer और उसके नीची की layer तक वो cover कर सकता है लेकिन chemis option कभी भी multi layer नहीं होता chemis option mono layer होता है और यह सवाल बहुत बार पूछा गया है chemis option multi layer होता है chemis option mono layer होता है सबको समझ में आया और क्या difference है physics option कभी भी specific नहीं होता इसका कोई specification नहीं है जहाँ पर होगा तो हो जाएगा नहीं होगा तो नहीं होगा chemis option बिल्कुल specific है यहाँ पर आपको पता लग जाएगा कि product क्या बन रहा है adsorbent और adsorbent के mix होने के बाद कैसे chemical bond और कौन सा नया product बना है तो यह specific होता है इसके अलबा और क्या है ज़रा ध्यान से आप इसको check कर लीजेगा कि यहाँ पर मुझे मालूम पढ़िया कि physis option specific नहीं होता जबकि chemis option specific होता है यहाँ पर सारी चीजे fix होती है physis option कम होता है lower temperature पर होता है ज़्यादा तर physis option ज़्यादा तर lower temperature पर आपको होता हुआ दिखेगा जबकि chemis option की अगर हम लोग बात करें तो chemis option आप लोगों को old temperature सबी temperature पर होता हुआ दिखेगा लेकिन आप लोगे याद रखना जैसे जैसे आप लोग यहाँ पर temperature बढ़ाते हो इसकी value बढ़ने लगती है लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं होता यानि कि physics option temperature बढ़ाने पर घटने लगता है अगर आपने यहाँ पर temperature बढ़ाया तो physics option घटेगा लेकिन अगर आपने chemis option में temperature बढ़ाया तो chemis option बढ़ेगा यह मज़ी की बात है अरे यार आपको भी पता है chemical reaction में temperature बढ़ाओगे तो chemical reaction जल्दी होती है इसका मतलब chemis option जल्दी होगा आगे है सबको समझ में अब हम चलते हैं आगे एक्जामपल लेते हैं physics option के तो physics option के example क्या है जरा हम उसको check कर लेते हैं तो सबसे पहले physics option का example है आपने कभी देखा है तो coal mines में काम करते हैं आपर गंदी गंदी गैसे निकलती है तो basically उन गैसों से बचने के लिए हमको ऐसा helmet दिया जाता है आप समझ लेना कि अगर हमने अपनी धर्ती का अपनी अर्थ का ध्यान नहीं रखा और इसी तरह से global warming बढ़ते गया तो एक दिन हमें ऐसे mask निकालके ही बाहर निकलना पड़ेगा दिल्ली में तो यही आलत है और बहुत सारे शेहरों में यही आलत है कि ऐसे-इसे mask उनको देने पड़ेंगे क्योंकि air में pollution इतना जादा है कि हम लोग उसी pollution से बिमार हो जाएंगे हमारे favorite हो जाएंगे तो ऐसे गंदे-गंदे mask हम लोगों को in future पहनने पड़ेंगे और आपको इसके उपर बहुत सारी movies भी मिल जाएंगी इसलिए कहते हैं कि भाई आप फिजीद option का example आपको सामने दिया हुआ है यहाँ पर adsorption of various gases on charcoal बेसिकली अगर आप ध्यान से देखोगे तो मास्क के अंदर यह जो जगा है यह जो जगा है बेसिकली महाँ पर ऐसे filter लगे होते हैं इन filter के अंदर चार कोल भरा होता है और यह चार कोल क्या करता है गंदी-गंदी gases को जो हमारे लिए खराब है उनको adsorb गर लेता है तो उस लेकिन वह पर आप उसको अलग भी कर सकते हो लेकिन what about chemis option का example क्या है chemis option में chemical reaction होंगी जैसे कि oxygen on silver gold platinum आपने leaching पड़ी थी leaching phenomena का example ही दे रही है silver gold platinum के उपर oxygen का reaction basically वो chemis option होता है जैसे कि hydrogen जब भी nickel के साथ जाती है तो वो chemis option का example होता है आप जब भी hydrogenation कराते हो तो वो hydrogen nickel के surface पर चिपक जाती है वो chemis option होता है और एक मज़े की बात बताता हूँ when atomic oxygen is absorbed by graphite आपको बता जिता हूँ कि अगर आपने graphite लिया और उसको oxygen के साथ reaction करवाया तो यह basically किसका example है chemis option का मज़े की बात ही है कि carbon monoxide यहाँ पर बनेगी अब अगर इसको अलग करना चाहोगे तो यहाँ पर oxygen और carbon अलग नहीं होगा यहाँ पर आप लोगों को carbon monoxide ही बा chemical bond बन जाते हैं